Hello everyone, my name is Amit Tiwari for amittiwari.net और इस चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए अभी 17 सितंबर 2023 को हमने एक फ्री webinar किया था core web vital इश्यूज के ऊपर। इस webinar में इसी चैनल के सब्सक्राइबर्स और हमारे स्टूडेंट्स ने कुल मिलाकर साथ में कुछ प्रॉब्लम शेयर की अपनी वेबसाइट के core web vital से रिलेटेड, वेब परफॉर्मेंस से रिलेटेड। और इस डीप सेशन में, इस वन आवर एट मिनट, कुछ 68 मिनट के आसपास का लंबा सेशन था, इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हमने एड्रेस किया, उनको लाइव चेक किया, उनके सोल्यूशन को डिस्कस किया और थोड़े बहुत जोक्स भी क्रैक किए हैं खराब वाले। तो इस स्पेशल वीडियो में हम उस सेशन की कुछ खास झलकियां आपको दिखाना चाहते हैं, किन किन प्रॉब्लम्स को हमने डिस्कस किया और उनके क्या क्या सोल्यूशन थे, ताकि आपको भी बेनिफिट मिले। सो, अब चलते हैं और देखते हैं उस पूरे सेमिनार की कुछ इंपॉर्टेंट झलकियों को, एक एक करके प्रॉब्लम्स और उनके सोल्यूशन पर आएंगे। बट इससे पहले आज के स्पॉन्सर का मैसेज। आज के वीडियो के स्पॉन्सर हैं Notix. Notix एक पुश नोटिफिकेशन सर्विस है जो डेस्कटॉप और मोबाइल दोनों पर काम करती है और Notix की यूनिक इन हाउस टेक्नोलॉजी आपको देती है बेटर सब्सक्रिप्शन रेट और better delivery rate. You can try Notix without removing your current push notification provider. And best thing क्या है, थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स के नीचे Notix एब्सोल्युटली फ्री है और अगर आप मोनेटाइजेशन प्लान ले लेते हैं तो फिर आपको Notix से रेवेन्यू भी आ, मिलेगा।
सबसे पहले क्या आया? सब कुछ, राइट? सबसे पहले क्या आ गया? सब कुछ आ गया, सारी चीजें एक साथ, ये पूरा इमेज, लोडर, हेडर, फुटर सब कुछ एक साथ आ गया। अब इससे फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ कि आपका CLS कम हो गया या जीरो हो गया। सो you want कि लेआउट शिफ्ट ना हो, लेकिन साथ ही साथ इमेजेस सारी की सारी पूरा कंटेंट एक साथ आ गया, तो उसमें टाइम भी लगता है। तो you will see कि सारे कंटेंट, सारा कंटेंट एक साथ ना आए, थोड़े थोड़े चंक्स में आए। किसी भी चीज को अगर आप बड़ा बाइट एक साथ लेना चाहोगे तो दिक्कत होगी ना। तो what you have to do is that make sure कि आपकी पेजेस जो इमेजेस हैं वो चंक्स में आ रही हैं, धीरे धीरे हर चीज को जो है वो डिफर और एसिंक करके चलना है। और इसके अलावा ये भी देखना है कि हर इमेज के साथ में जो साइज है वो साइज जो है वो इमेज के साथ में मेंटेन हो। Google font versus system font, system font, okay, Google font, because Google font आप लोकली होस्ट करो, उनको डाउनलोड करके वेबसाइट पर लोकली होस्ट करो, उससे होगा क्या कि यस आपकी होस्टिंग फॉन्ट को देगी, but the trick is that कि आपको कम फॉन्ट यूज करने सबसे पहले अपनी वेबसाइट में, एक या हद से हद दो, दो से ज्यादा फॉन्ट नहीं यूज करने। And when I am saying font it includes variation as well. सबसे कम फॉन्ट और उनके सबसे कम वेरिएशन को यूज करें और इसके बाद उनको वेबसाइट पर ही होस्ट करो, जिससे गूगल फॉन्ट तक रिक्वेस्ट भेजना, वहां से फाइल को डाउनलोड करना, ये सारी चीजें जो हैं वो अलग हो जाता है। सबसे पहली प्रॉब्लम जो यहाँ पर आ रही है वो क्या है कि CLS स्कोर इस वेबसाइट का काफी ज्यादा होगा, राइट? क्यों ज्यादा है? क्योंकि जो एलिमेंट है, let's say यहाँ पर जो, जो ट्री मैप है, अगर हम उसको देखना शुरू करें तो सबसे पहले जो है ये पेज पूरा ब्लैंक है। इसके बाद सबसे पहला सेक्शन क्या आ रहा है? सबसे पहला सेक्शन आ रहा है ये ब्लू बैकग्राउंड वाला, जिसके ऊपर मेन इमेज आने वाली है। This loads quickly.
बट उसके ऊपर जो टेक्स्ट आने वाला, इमेज आने वाली है, उससे पहले यहाँ पर एक दूसरा सेक्शन आ जाता है और ये सेक्शन किस लिए आ रहा है, ये आपके गूगल एड्स के ब्लॉक की वजह से आ रहा है। So what you can do is that कि जो आपका ये सेक्शन है जिसके अंदर आप इस गूगल एड्स के टैग को लगा रहे हो, यूज कर रहे हो, ब्लॉक को यूज कर रहे हो, उसको एक मिनिमम हाइट दे दो। एक कोई सेक्शन है, उस सेक्शन के अंदर कुछ भी हो सकता है, लेकिन उस सेक्शन की हाइट कितनी है वो यहाँ पर पहले से पता लग जाएगी। वो जो काम है ये काम कर देगा मिनिमम हाइट सेटिंग। तो मिनिमम हाइट आप दे दो जितनी भी यहाँ पर ब्लॉक के लिए आपको फ्री रखनी है, एंड then इसके बाद जो है आपका CLS सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर इस वेबसाइट की परफॉर्मेंस काफी सेटिस्फैक्ट्री है, अभी ग्रीन जोन में नहीं है, लेकिन बहुत सारे कंपेटिटर को आप ऑलरेडी बीट कर रहे हैं। Largest contentful paint and first contentful paint दोनों ही जो है वो आपके 2.4, 1.5 पे है, CLS ऑलरेडी आपका 0 पे है। So what you need to do is just total blocking time, इसको इंप्रूव करना है, राइट, एंड then आप ग्रीन जोन में आ जाओगे। तो यहाँ पर जो है हमें अनयूज जेएस को हटाना है। जेएस जो है वो 454 किलोबाइट की ट्रांसफर हो रही है और यूज हो रही है कितनी, 454 माइनस 388। तो कस्टम कोडेड वेबसाइट में आप डेवलपर को बोल सकते हो कि भाई ये इस वेबसाइट में ये जेएस जो है बहुत ज्यादा इंप्लीमेंट किया हुआ है बट यूज नहीं हो रहा है पेज में, मुझे हटाना है। वर्डप्रेस वेबसाइट में ये पॉसिबिलिटी नहीं होती है, तो इसीलिए वर्डप्रेस वेबसाइट में जो है वो हम करते क्या है, क्या यूज करते हैं, हम सिंपली जो है वो प्लगइन्स को यूज करते हैं जिसके जरिए हम JavaScript को हटाते हैं। एंड यहाँ पर आ गया कोर, अभी शायद वेबसाइट नहीं है, core web vital का कोई असेसमेंट अवेलेबल नहीं है इनके पास, हिस्टोरिकल डाटा गूगल के पास आपकी वेबसाइट का। यहाँ पर FCP और LCP दोनों 5.3 हैं और टोटल ब्लॉकिंग टाइम जो है काफी सारा है, Cumulative Layout Shift नहीं है, JavaScript अनयूज बहुत सारी है और इसके अलावा जो है वो डिफर भी नहीं किया हुआ है, एलिमिनेट रेंडर ब्लॉकिंग रिसोर्सेज। अब क्या है कि जितनी भी स्क्रिप्ट आपने ऐड की हुई अपनी वेबसाइट पर, अगर वो डिफर नहीं होंगी, मतलब एक स्क्रिप्ट के बाद ब्राउजर क्या करता है कि पहले HTML कोड को ब्राउजर जो प्रोसेसर है वो एक्चुअली में लाइन 1 से लेकर कंज्यूम करना शुरू करेगा। तो सबसे पहले ये लिंक आया, इस लिंक को डाउनलोड करना, प्रोसेस करना, फिर दूसरा लिंक आया, दूसरे लिंक को डाउनलोड करना, प्रोसेस करना, फिर तीसरा लिंक आया, तीसरे लिंक को डाउनलोड करना, प्रोसेस करना, और उसके बेस, बेस पर पेज को रेंडर करना यानी कि पेंट करना शुरू कर देता है। तो senior protection dot C A को हमने लोड किया है, this is also failing the test CWV, इसको थोड़ा सा लोड होने का टाइम देते हैं। ओके, 14 परफॉर्मेंस है, ठीक है, FID ठीक है। नाउ यहाँ पर हम देख सकते हैं FCP, what is FCP and what is LCP, इतना ज्यादा क्यों है? ये जो इमेज है वो सबसे बड़ा एलिमेंट है, इससे होगा ये कि आपकी जो वेबसाइट का CLS स्कोर है वो डाउन हो जाएगा। सो, हर एक एलिमेंट को मिनिमम हाइट देनी है। Try to find the excuse to not use too big of a image in hero section. जो आपका सबसे बड़ा पार्ट है वो आप स्मार्टली चूज करो। यहाँ पर above the field above the fold part में छोटे-छोटे एलिमेंट्स को यूज करो, छोटे-छोटे एलिमेंट से मिलाकर हीरो सेक्शन को बनाओ जिससे वो पार्ट जो है वो बहुत ज्यादा हैवी ना हो। चाइना म्यूजिक फाउंटेन, नहीं, look really pretty. First time I went to Dubai and वो जो म्यूजिकल फाउंटेन है वहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा, आई थिंक मैंने तो मेरे हिसाब से तो दुनिया का ही सबसे बड़ा होगा। इट वाज वंडरफुल। मैं पूरी इवनिंग वहीं बैठा था, वहीं देख रहा था। इसको टेस्ट करते हैं। वेबसाइट जब बनानी है और SEO करना है या परफॉर्मेंस इंक्रीज करनी है तो लेजी भी होना है और कंजूस भी होना है। एक फॉन्ट नहीं एक्स्ट्रा देंगे हम। बोल दो डेवलपर को, डिजाइनर को कि तुझे सिर्फ एक ही फॉन्ट दे रहा हूं मैं, एक ही फॉन्ट में काम चला ले, ज्यादा से ज्यादा दो, दो से तीसरा फॉन्ट तो देना ही नहीं है। इमेजेस को कम से कम साइज का रखना है, ठीक है। यहाँ पर भी फेल हो रहा है, कुछ डेटा अवेलेबल नहीं है। Will come down stairs and तो यहाँ पर जो FCP वाला पार्ट है, सी यहाँ पर जो इमेज है वो सबसे बड़ी सी इमेज आने वाली है और ये लेआउट भी यहाँ पर शिफ्ट हो रहा है। सबसे पहले लेआउट नीचे रहता है ये टेक्स्ट, इसके बाद चेंज होता है, ऊपर की तरफ आता है। Layout shift यहाँ पर इमीडिएटली आपको दिखाई दे जाता है। यहाँ पर tree service Savannah, I, I guess I am pronouncing it correctly. यहाँ पर ये वेबसाइट लोड हो रही है। परफॉर्मेंस, uh, अभी रियल यूजर्स की परफॉर्मेंस नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हो, हम ट्री मैप देखते हैं एंड यहाँ पर CLS जो है वो कोई भी लेआउट शिफ्ट नहीं है, सीधे सीधे एलिमेंट अपने आप प्रकट हो रहा है। यहाँ पर आपका फर्स्ट कंटेंटफुल पेंट और largest contentful paint ज्यादा है इसलिए क्योंकि जो सबसे बड़ा एलिमेंट है वो अपने आप में एक इमेज है। वैसे भी बैकग्राउंड में इमेज है, इस इमेज को अगर हटा के कोई ग्रेडियंट वगैरह आप यूज कर लेते हो और इमेज को थोड़ा सा नीचे कर लो या एक काम करो इमेज को छोटे साइज में ऊपर थोड़ी सी कम हाइट में आप ऊपर रखो एंड then इसके बाद टेक्स्ट नीचे कर दो तो आपका पेज सॉर्ट आउट हो जाएगा। अ, ये है customer marketing insight dot com. यहाँ पे अगर हम इंटरनल आ जाते हैं तो यहाँ पर भी प्रॉब्लम सी सेम एक चीज है कि जो पूरा वेबसाइट का पेज है ना वो एक साथ आ रहा है। ये सारी जब भी बहुत बड़ा सा चंक वेबसाइट का जो है वो एक साथ एक बार में दिखाई देता है, इसका मतलब है कि देयर आर स्क्रिप्ट्स जो रेंडर को ब्लॉक कर रही हैं, यानी कि एसिंक और डिफर स्क्रिप्ट्स में आपकी जेएस स्क्रिप्ट में, सीएस स्क्रिप्ट में, सीएसएस में नहीं है। एसिंक और डिफर को इनेबल करना है and you will solve that problem. जब एसिंक और डिफर आप लगाते हो तो फिर दूसरी प्रॉब्लम्स आती हैं। प्रॉब्लम्स क्या आती हैं? हो सकता है कोई फंक्शन काम कर रहा है, नहीं कर रहा है। हो सकता है कि आपकी वेबसाइट का कोई और टाइप का स्कोर बढ़ गया, टोटल ब्लॉकिंग टाइम में भी डिफरेंट हो रहा है, या मे बी CLS जो है वो चेंज हो रहा है। वो इसलिए होगा क्योंकि अब क्या है कि वेबसाइट चंक्स में लोड हो रही है, तो यहाँ पर जितने ट्री मैप में स्क्रीनशॉट हैं ये सारे के सारे एम्प्टी हैं एंड then suddenly अचानक से वेबसाइट प्रकट होती है एक बार में, नारद मुनि की तरह, नारायण नारायण, राइट। तो अगर हम इसको पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो हो सकता है ये हेडर पहले आ जाता, फिर दूसरा थोड़ा सा और बाद में आ जाता, तो इस तरह से धीरे धीरे वेबसाइट लोड होती तो काम चल जाता, यूजर को पांच सेकंड तक वेट नहीं करना पड़ता, खाली स्क्रीन नहीं देखने को मिलती। Okay, shout and hike, okay shout and hike को भी एक बार टेस्ट करते हैं, इसको मैंने पहले ओपन किया था ना। यहाँ पर जो एक सबसे बड़ा चेंज जो है, सबसे पहले what you can do is shout and hike में यहाँ पर, uh, you can sort of you know reduce the size of this, uh, header part, right? Header बहुत बड़ा हो रहा है।
थोड़ा छोटा कर सकते हैं। गूगल पार्टनर वाला लोगो ओके ठीक है, आपको दिखाना जरूरी है, बट हायरिंग वाला उतना जरूरी नहीं है ना, हायरिंग वाला थोड़ा सा नीचे आ सकता है। एंड देन ये फोन नंबर्स तीन यहाँ पर आपने दे रखे हैं। यू अगर आप अगर आप कंट्री के बेस पर जो स्पेसिफिक पेजेस बना रहे हो तो वहां पर आप कंट्री स्पेसिफिक नंबर्स दे सकते हो, ये सारे फोन नंबर्स नीचे आ सकते हैं, फुटर में आ सकते हैं। तो that way you can reduce the size of your header. Okay, Vaishnavi restaurant, okay Vaishnavi restaurant, यहाँ पर जो है हम एक वेबसाइट को टेस्ट करते हैं। वैष्णवी रेस्टोरेंट की वेबसाइट है, FCP और LCP बहुत ज्यादा है। प्री लोडर मत यूज करो, प्री लोडर बहुत पिछले डेकेड की चीज हो चुकी है, प्री लोडर को बंद कर दो। कोई भी अगर यूज कर रहा है तो प्री लोडर को हटा दो। प्री लोडर क्योंकि सामने से बहुत ज्यादा टाइम खा जाता है ना। के बाद इमेजेस के ऊपर काम करने, बिकॉज रेस्टोरेंट है, थोड़ी सी इमेजेस ज्यादा होंगी, तो आप ये देखो कि यहाँ पर जो सबसे बड़ा एलिमेंट है ना, ये एक इमेज है, बहुत बड़ी इमेज है। इस बड़ी सी इमेज को आप छोटे साइज में ऊपर हेडर के जस्ट नीचे हाफ साइज में दिखाओ। यहाँ पर भी I can see problem same है, सारे का सारा कंटेंट एक बार में आ रहा है एक साथ। First contentful paint and largest contentful paint बहुत ज्यादा हो रहा है। तो यहाँ पर जो है बहुत सारे एलिमेंट्स को एक के अंदर यूज नहीं करना है। Use defer async in your JS and CSS files, and उसके अलावा जो है वो uh, जो लेजी लोड है उसको ऑन करना है और सारे के सारे एलिमेंट्स को एक मिनिमम हाइट देनी है। यहाँ पर एक Dell user name, I I am hundred percent sure it is your user name not the real name. यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना है कि WebP इमेजेस जो हैं वो इंडेक्सिंग इशू को क्रिएट कर रही हैं। ये एक क्वेश्चन यूनिक है, इसको थोड़ा सा ले लेते हैं। इसका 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 जो सिंपल सा सोल्यूशन है वो ये है कि WebP इमेजेस जो होती है ना, वो वर्डप्रेस वेबसाइट में जब भी आप यूज करते हो तो आप कोई ना कोई प्लगइन यूज कर रहे होगे। वो प्लगइन क्या करता है कि जो आपने जेपीईजी इमेज को अपलोड किया है उस जेपीईजी इमेज का WebP वर्जन बना रहा है और जेपी इमेज को कहीं कोने में रख रहा है। Now your website has two versions of same image, एक जेपीजी एक WebP, और ये सारे के सारे प्लगइन जितने भी डुप्लीकेट वर्जन्स बना रहे हैं उन सबके ऊपर या तो नो इंडेक्स लगा कर रखते हैं, और अगर नहीं लगाते हैं तो गूगल थोड़े दिनों बाद क्या करता है कि पहचान जाता है कि यार ये इमेज जो है ये वो है, आ, क्या कहते हैं, ये डुप्लीकेट है, ये कंटेंट डुप्लीकेट है, और वो उसको इंडेक्स नहीं करता, क्रॉल करंटली नॉट इंडेक्स में चला जाएगा। अगर किसी की एचटीएमएल वेबसाइट में इशू हो रहा है तो आपको यूआरएल को मुझे ईमेल करना होगा, मैं एक बार चेक करके बताऊंगा कि कहीं डुप्लीकेट की वजह से इशू तो नहीं आ रहा है, क्योंकि WebP गूगल का अपना वर्जन है तो सिर्फ इमेज के WebP होने की वजह से नहीं चेंज होगा कुछ भी।
Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time in a complete video. Bye.